बच्चों, हमने पहले भी बात की है कि भारत में उद्योगों का विकास जो है वो दो चरणों में हुआ है। पहला स्वतंत्रता प्राप्ति के पहले और दूसरा स्वतंत्रता मिलने के बाद। तो स्वतंत्रता प्राप्ति के पहले जिन उद्योगों का या हम कहें जिन इस्पात उद्योगों का विकास किया गया उसकी हमने चर्चा कर ली है, जिसमें टिस्को था, Tata iron and steel company, IISCO था, Indian iron and steel company और Visvesvaraya iron and steel company. इन तीनों ही इस्पात केंद्रों की हमने चर्चा कर ली है। अब हम देखते हैं, जब स्वतंत्रता मिली भारत को तो उसके बाद ये आवश्यकता महसूस किया, किया जाने लगा कि भारत को आर्थिक विकास या हम कहें औद्योगिक विकास के लिए और अधिक से अधिक इस्पात की आवश्यकता होनी चाहिए, इस्पात की आवश्यकता है। और इस आवश्यकता को पूरा करने के लिए भारत सरकार ने स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड इस कंपनी की स्थापना की और इस कंपनी ने दुर्गापुर, राउरकेला और भिलाई इन तीन इस्पात केंद्रों की स्थापना की। और ये तीनों ही इस्पात केंद्र जो हैं वो विदेशी सहयोग से स्थापित किए गए हैं। प्रारंभ में इन तीनों इस्पात केंद्रों की जो उत्पादन क्षमता थी वो 10 लाख मीट्रिक टन का एक टारगेट रखा गया और उसके बाद अब वर्तमान में देखें तो धीरे-धीरे इन तीनों ही इस्पात केंद्रों की उत्पादन क्षमता को क्रमशः बढ़ाया जा रहा है। अब इन तीनों के अतिरिक्त बोकारो में भी हाँ, इसके बाद एक इस्पात केंद्र की स्थापना की गई इसी क्रम में। तो आइए हम बात करते हैं इन तीनों ही इस्पात केंद्रों के विषय में। तो इस कड़ी में हम सबसे पहले देखते हैं राउरकेला इस्पात केंद्र। तो इस कड़ी में हम बात करते हैं सबसे पहले जो राउरकेला इस्पात केंद्र है इस विषय पर। ये इस्पात केंद्र ओडिशा के सुंदरगढ़ जिले में शंख और कोयल नदियों के संगम पर स्थापित है। इस इस्पात केंद्र की जो स्थापना है वो जर्मनी के सहयोग से की गई और जर्मनी में जो क्रुप्स और डिमार्क कंपनियां थीं इन दोनों ही कंपनी के सहयोग से ये केंद्र, इस्पात केंद्र जो है वो स्थापित किया गया है। हाँ, यदि हम उत्पादन की बात करें तो इस इस्पात केंद्र में 1959 से इस्पात उत्पादन जो है वो प्रारंभ हो गया है।
अब उत्पादन के बाद हम देखते हैं कि इसकी क्षमता, तो पहले भी हमने चर्चा की थी कि ये जो तीन इस्पात केंद्र स्थापित किए गए हैं, इन सभी का जो लक्ष्य है वो 10 लाख मीट्रिक टन का रखा गया था। तो इसी प्रकार इसी कड़ी में राउरकेला इस्पात केंद्र का प्रारंभ में जो इस्पात उत्पादन की जो क्षमता का उद्देश्य है या हम कहें जो लक्ष्य है वो 10 लाख मीट्रिक टन का रखा गया था। लेकिन अब वर्तमान में हम यदि बात करें तो इसकी उत्पादन क्षमता को बढ़ाकर 10 लाख से 18 लाख मीट्रिक टन कर दिया गया है। हाँ, अब हम इसमें देखते हैं 18 लाख मीट्रिक टन, 10 लाख के बाद 18 लाख मीट्रिक टन हुआ और अब वर्तमान में हम देखें तो 40 लाख कच्चा जो इस्पात है ये यहाँ पर तैयार किया जाता है। अब उत्पादन की कौन-कौन सी वस्तुएं जो हैं ये इस इस्पात केंद्र में उत्पादित की जाती हैं, तो उसमें प्रमुख रूप से हम यदि बात करें तो चपटे आकार की जो वस्तुएं हैं, विभिन्न प्रकार की जो प्लेटें हैं, इस्पात की चादरें हैं, ये मुख्य रूप से इस केंद्र में उत्पादित की जाती हैं। इसके बाद हम ये देखते हैं, जैसा हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि कोई भी उद्योग स्थापित होता है तो वहाँ पर उस उद्योग की स्थापना के लिए जो हम ये कहें कि उसके सहायक सोर्स या साधन या फैक्टर्स ये वहाँ पर उपस्थित होने चाहिए, तभी कोई उद्योग जो है वो उचित प्रकार से विकास कर सकता है। तो हम बात करते हैं राउरकेला इस्पात केंद्र जो है इसकी इस यहाँ पर इस क्षेत्र में स्थापना के कौन-कौन से महत्वपूर्ण कारक हैं जिसके कारण ये लगातार विकास की गति को प्राप्त कर रहा है। तो सबसे पहले जैसा हमें पता है कि भाई लोहा इस्पात उद्योग के लिए आ, कोई भी उद्योग के लिए कच्चा माल जो है एक महत्वपूर्ण कारक होता है। तो लौह इस्पात उद्योग के लिए हम सबसे पहले देखते हैं कच्चा माल आ, लोहा है, या हम लौह अयस्क की बात करें तो लौह अयस्क इस इस्पात केंद्र को कहाँ से मिलता है? तो ये सुंदरनगर और क्योंझर जिले से प्राप्त किया जाता है और ये दोनों ही क्षेत्र जो है वो राउरकेला से हम देख पा रहे हैं कि लगभग 77 किलोमीटर की दूरी पर स्थित हैं, जो राउरकेला से बहुत दूर नहीं है। इसके बाद हम कोयला देखते हैं तो कोयला जो है वो लगभग 320 किलोमीटर दूरी पर स्थित झरिया, बोकारो, कोरबा और तालचेर इन प्रमुख केंद्रों से ऊर्जा के लिए कोयला जो है मंगाया जाता है।
इसके बाद हम जल की बात करें, क्योंकि हमें पता है कि लौह इस्पात केंद्र में जो कच्चा माल लौह अयस्क होता है उसे धोने के लिए पर्याप्त मात्रा में जल की आपूर्ति होनी आवश्यक है। तो इस इस्पात केंद्र को जल जो है, ये आपने नाम सुना ही है, हीराकुंड बांध। तो हीराकुंड बांध से पर्याप्त मात्रा में जल विद्युत भी इसे प्राप्त हो जाता है। जल के साथ साथ उस बांध से जो जल विद्युत उत्पादित की जाती है वहाँ से जल विद्युत भी इसे प्राप्त होता है। अब हम बात करें चूने का पत्थर और डोलोमाइट, तो चूने का पत्थर जो है वो बीरमित्रपुर और हाथीवाड़ा तथा पानपाश, ये तीनों ही खानों से इस इस्पात केंद्र को चूना पत्थर मिल जाता है, जो यहाँ से लगभग 24 किलोमीटर की दूरी पर स्थित हैं। और इसके बाद डोलोमाइट की हम बात करें तो डोलोमाइट जो है वो पास ही स्थित बड़द्वारा से मिल जाता है। अब इन प्रमुख वस्तुओं के अतिरिक्त या हम खनिजों के अतिरिक्त की बात करें तो मैग्नीज जो है ये भी महत्वपूर्ण फैक्टर है लौह इस्पात उद्योग के लिए, और इस केंद्र को मैग्नीज जो है वो बोनाई से मिल जाता है। इसके बाद हम देखते हैं राउरकेला जो है वो आपके कोयल और ब्राह्मणी नदियों के किनारे ही स्थित है, या हम कहें इन दोनों नदियों के संगम पर स्थित है, जिससे इस केंद्र को पर्याप्त मात्रा में जल की आपूर्ति होती है। फिर हम देखें राउरकेला जो है वो आपके नागपुर और कोलकाता मुख्य रेल मार्ग पर स्थित है, और इस मुख्य रेल मार्ग पर स्थित होने के कारण इस इस्पात केंद्र को प्रमुख रूप से आयात और निर्यात या हम कहें आसानी से सुगम रूप में रेल परिवहन की सुविधा भी मिल जाती है। इसके बाद पास में ही कोलकाता बंदरगाह की भी स्थिति है, बहुत अधिक दूरी नहीं है कोलकाता बंदरगाह की राउरकेला से दूरी। तो हम देखते हैं कि कोलकाता बंदरगाह पास ही स्थित होने के कारण एक बंदरगाह की सुविधा या हम कहें कि जल परिवहन की सुविधा, जहाँ से देश या इस इस्पात केंद्र में जो उत्पादित इस्पात हैं और अलग-अलग इस्पात से संबंधित जो वस्तुएं हैं उन्हें आयात के लिए और निर्यात के लिए दोनों ही सुविधाएं इस बंदरगाह से मिल जाती हैं। और साथ ही साथ ये कोलकाता का जो पृष्ठभूमि क्षेत्र है, पृष्ठ क्षेत्र की जब हम बात कर रहे हैं तो ये बहुत धनी क्षेत्र भी है और साथ ही साथ एक सघन जनसंख्या वाला प्रदेश है। तो इस पृष्ठ प्रदेश से इस इस्पात केंद्र को एक अच्छा बाजार भी जो है वो उपलब्ध हो जाता है। तो ये प्रमुख फैक्टर्स हैं या कारक हैं जो इस इस्पात केंद्र के विकास में सहायक हैं। अब हम दूसरा देखते हैं भिलाई या भिलाई इस्पात संयंत्र। बच्चों, इस नाम से तो आप भली भांति से परिचित हैं। भिलाई इस्पात संयंत्र जो है वो आपके छत्तीसगढ़ राज्य के दुर्ग जिले में स्थापित है और इसका जो निर्माण है वो 1957 में किया गया है और ये तत्कालीन जो सोवियत संघ है उसके द्वारा या हम कहें कि उसकी सहायता से ये इस्पात संयंत्र जो है वो स्थापित किया गया। अब 1957 में हमने कहा कि भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना की गई, लेकिन इसमें उत्पादन जो है वो उत्पादन प्रारंभ हुआ 4 फरवरी उन्नीस सौ उनसठ, 1959 से इस संयंत्र में उत्पादन प्रारंभ कर लिया गया। हम देखते हैं, अभी हमने बात भी की कि इसकी स्थिति जो है वो छत्तीसगढ़ राज्य के दुर्ग जिले में है और जैसा कि राउरकेला में भी देखा तो ये हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड कंपनी के द्वारा स्थापित दूसरे कम का जो है इस्पात संयंत्र है और इस संयंत्र में भी प्रारंभ में उत्पादन क्षमता जो है वो 10 लाख मीट्रिक टन ही रखी गई थी। उसके बाद हम देखते हैं कि वर्तमान में इसकी उत्पादन क्षमता जो है उसे बढ़ाकर लगभग बावन लाख टन जो है वो कर लिया गया है। हाँ, एक और चीज़ इसमें देखते हैं, हाँ, इसकी जो 27 लाख टन ढलवा लोहा उत्पादित करने की क्षमता है और लगभग 25 लाख टन जो है वो इस्पात उत्पादन की क्षमता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि ये देश का सबसे बड़ा इस्पात केंद्र है। साथ ही अब हम बात कर लेते हैं कि इस इस्पात संयंत्र की स्थापना में कौन-कौन से कारक जो हैं वो सहयोगी हैं, जिसके कारण ये इस्पात संयंत्र स्थापित किया गया है या लगातार विकास कर रहा है। तो उस इसमें भी हम पहले देखते हैं लौह अयस्क की बात करें तो लौह अयस्क जो है वो भिलाई से लगभग 80 किलोमीटर की दूरी पर दक्षिण में आ, हमारा दल्ली राजहरा स्थित है और इस दल्ली राजहरा की खदानों से, लौह खदानों से इस क्षेत्र को उत्तम किस्म का हेमेटाइट लौह अयस्क जो है वो मिल जाता है। इसके साथ ही साथ आ, हम ये देखेंगे कि ये जो दल्ली राजहरा का लौह, दल्ली राजहरा की जो लौह खदान है, ये पूरा लौह क्षेत्र जो है उसे रूसी यंत्र है ना, रूस के जो यंत्र हैं उससे भली भांति सुसज्जित किया गया है, या हम ये कहें कि आ, वहाँ ये जो रूसी संयंत्र की फैसिलिटी उस क्षेत्र को प्राप्त है।
इसके बाद हम देखते हैं झारखंड की जो बोकारो है, या हम बात करें कारगली और झरिया, और साथ ही साथ कोरबा की जो कोयला खदानें हैं, यहाँ से इसे पर्याप्त मात्रा में कोयले की प्राप्ति होती है। अब यहाँ से लगभग 24 किलोमीटर की दूरी पर नंदनी की खान है और इस नंदनी की खान से इसे चूना पत्थर मिल जाता है। अब छत्तीसगढ़ में ही जो बिलासपुर जिला स्थित है, इस बिलासपुर जिले की जो हिर्री खदान है, इस हिर्री खदान से इस क्षेत्र को डोलोमाइट और बालोद क्षेत्र से क्वार्ट्जाइट की प्राप्ति हो जाती है भिलाई इस्पात संयंत्र को। अब हम बात करते हैं विद्युत की, तो उत्तर में कोरबा ताप विद्युत गृह जो है वो स्थापित है और छत्तीसगढ़ के ही कोरबा ताप विद्युत गृह से इसे पर्याप्त मात्रा में विद्युत की आपूर्ति भी हो जाती है भिलाई इस्पात संयंत्र को। अब हम बात करें मैग्नीज की, तो मैग्नीज इसे महाराष्ट्र के भंडारा से और साथ ही साथ कुछ मात्रा में मध्य प्रदेश का जो बालाघाट है वहाँ से भी मैग्नीज की प्राप्ति हो जाती है। अब आसपास का जो निकटवर्ती क्षेत्र है, इस पूरे निकटवर्ती क्षेत्र से इस इस्पात संयंत्र को सस्ता श्रम भी जो है वो प्राप्त हो जाता है। अब हम ये देखते हैं कि मुंबई कोलकाता जो मुख्य रेल मार्ग है वहाँ पर इसकी स्थिति है भिलाई की। तो ये भिलाई इस्पात संयंत्र को मुख्य रेलवे मार्ग की मुख्य रेल मार्ग से परिवहन की भी सुविधा जो है मिल जाती है। तो आ, हमने पूरी बात की कि भिलाई इस्पात संयंत्र के विकास के या इसके यहाँ पर स्थापना के लिए कौन-कौन से कारक जो हैं वो सहयोगी हैं और जो इसे भविष्य में भी लगातार विकास के लिए एक गति प्रदान कर रहे हैं। अब नेक्स्ट हम देखते हैं दुर्गापुर इस्पात संयंत्र। हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड के क्रम में तीसरा इस्पात संयंत्र था आपका दुर्गापुर इस्पात संयंत्र। दुर्गापुर, दुर्गापुर इस्पात संयंत्र जो है वो हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड का तीसरा कारखाना है और हम देखते हैं कि इसकी स्थिति जो है वो आपके पश्चिम बंगाल के वर्धमान जिले में लगभग 1959 में की गई। उन्नीस सौ उनसठ में ये इस्पात संयंत्र जो है वो स्थापित किया गया है। अब यहाँ भी हम बात करें तो ये किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया। तो जैसे हमने देखा था कि राउरकेला जो है वो जर्मनी के सहयोग से स्थापित किया गया, भिलाई जो है वो रूस के सहयोग से स्थापित किया गया और दुर्गापुर इस्पात संयंत्र जो है वो आपके ब्रिटिश तकनीकी और इस तकनीकी के साथ साथ ब्रिटिश देश देश के सहयोग से भी ये जो इस्पात संयंत्र है वो स्थापित किया गया है। इसे आर्थिक सहयोग के साथ साथ तकनीकी सहयोग भी ब्रिटिश की प्राप्त है। अब हम देखते हैं कि कोलकाता आसनसोल रेल मार्ग पर कोलकाता से लगभग 176 किलोमीटर की दूरी पर ये जो इस्पात केंद्र है वो स्थापित है। यहाँ पर हम उत्पादन की बात करें तो 1962 में इस इस्पात केंद्र में उत्पादन प्रारंभ हो गया। प्रारंभ में और अन्य जो दो इस्पात संयंत्र की हमने बात की थी उसी प्रकार इसकी भी उत्पादन क्षमता का लक्ष्य रखा गया था 10 लाख मीट्रिक टन और अब इसे बढ़ाकर जो है लगभग 40 लाख मीट्रिक टन जो है उत्पादन इसका, उत्पादन क्षमता इसकी हो गई है। अब कौन-कौन सी वस्तुओं का प्रमुखता से इस क्षेत्र में उत्पादन किया जाता है, इसकी यदि हम बात करें तो देखते हैं प्रमुखता से यहाँ पर रेल के पहिए, पटरियाँ, छड़ आदि जो हैं ये प्रमुख रूप से उत्पादित की जाती हैं। अब इसकी स्थापना के कारकों की जब हम बात करते हैं कि दुर्गापुर इस्पात संयंत्र के स्थापित होने के लिए कौन-कौन से कारक महत्वपूर्ण से सहयोग प्रदान करते हैं, तो उसमें हम देखते हैं सबसे पहले कच्चा माल की बात करें तो कच्चा माल में लौह अयस्क भंडार जो है वो दुर्गापुर से लगभग 320 किलोमीटर के अर्धव्यास के अंदर ही मिलता है। जहाँ पर दुर्गापुर स्थापित है वहाँ पर इस संयंत्र से लगभग 320 किलोमीटर के अर्धव्यास में पूरा लौह अयस्क का भंडार जो है वो स्थित है, जिसमें आपके झारखंड के सिंहभूम के बोलादी खानों से और साथ ही साथ ओडिशा के मयूरभंज से जो है लौह अयस्क प्राप्त किया जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं कोयला, तो कोयला भी जो है वो इसके पास स्थित झरिया और रानीगंज क्षेत्र से प्राप्त किया जाता है। इसके बाद हम देखते हैं चूना पत्थर, तो चूना पत्थर जो है वो प्रारंभ में तो हाथीबाड़ी और वीरमित्रपुर से ही प्राप्त किया जाता था, लेकिन अब सुंदरगढ़ और क्योंझर से भी चूना पत्थर की प्राप्ति की जाती है। मैग्नीज जो है वो इस इस्पात केंद्र को ओडिशा के बारीवल क्षेत्र से प्राप्त हो जाता है। साथ ही डोलोमाइट जो है वो बीरमित्रपुर से और आसपास के जितने भी जो निकटवर्ती क्षेत्र हैं, सघन जनसंख्या के क्षेत्र होने के कारण इसे सस्ता श्रम भी वहाँ से प्राप्त हो जाता है।
दुर्गापुर इस्पात संयंत्र जो है, इसे जल की आपूर्ति दामोदर नदी पर दुर्गापुर बैराज बनाया गया है। यहाँ से पर्याप्त मात्रा में जल की आपूर्ति हो जाती है। इसे कोलकाता बंदरगाह की भी सुविधा है। चूँकि ये दिल्ली कोलकाता रेल मार्ग पर स्थित है और कोलकाता से लगभग 160 किलोमीटर की दूरी पर स्थित होने के कारण दुर्गापुर को एक बंदरगाह, कोलकाता बंदरगाह की भी सुविधा उपलब्ध है, जहाँ से जल परिवहन से ये आसानी से आयात और निर्यात की सुविधा उपलब्ध उपलब्ध हो जाती है। और साथ ही साथ दिल्ली कोलकाता रेल मार्ग पर, रेल मार्ग पर स्थित होने के कारण इसे सुगम रेल परिवहन की भी सुविधा प्राप्त है। तो हमने देखा कि आपके राउरकेला, भिलाई इस्पात संयंत्र और दुर्गापुर इस्पात संयंत्र के यहाँ पर स्थानीयकरण के प्रमुख रूप से कौन-कौन से कारक हैं। अब इसके बाद हमने बात की थी कि स्वतंत्रता के बाद भारत में अधिक इस्पात उत्पादन के लक्ष्य को पूरा करने के लिए प्रमुख रूप से ये तीन इस्पात केंद्र की स्थापना की गई थी, लेकिन बाद में इसके साथ ही साथ बोकारो इस्पात संयंत्र की स्थापना की गई। तो हम इसके विषय पर भी बात कर लेते हैं कि इस इस्पात केंद्र की स्थापना के लिए कौन-कौन से कारक जो हैं वो उत्तरदायी हैं। बोकारो इस्पात संयंत्र जो है वो झारखंड के हजारीबाग जिले में बोकारो और दामोदर नदियों के संगम पर स्थापित किया गया है। ये इस्पात संयंत्र भी जो है वो तत्कालीन सोवियत संघ के तकनीकी सहयोग और साथ ही साथ आर्थिक सहयोग से स्थापित किया गया। सन 1972 में इस इस्पात संयंत्र की जो उत्पादन क्षमता थी वो 17 लाख टन की थी, जिसे बढ़ाकर 40 लाख टन कर दिया गया और अब और इसकी उत्पादन क्षमता को बढ़ाने का लक्ष्य रखा गया है और भविष्य में भी इस इस्पात संयंत्र की उत्पादन क्षमता को बढ़ाकर लगभग 100 लाख टन करने का लक्ष्य है। आ, हम इस पे देख लेते हैं कि आ, हमने उत्पादन की बात की कि उन्नीस सौ बहत्तर से उत्पादन क्षमता का लक्ष्य रखा गया था, लेकिन इस इस्पात संयंत्र की जो स्थापना है वो 1964 में की गई। अब हम देखते हैं कि इस कारखाने में पूरे विश्व भर की जितनी भी आधुनिकतम तकनीक है, इन सभी आधुनिकतम तकनीक के प्रयोग का प्रावधान बोकारो इस्पात संयंत्र में करने का लक्ष्य रखा गया है।
अब हम देखते हैं कि इस इस्पात संयंत्र के स्थानीयकरण के कौन-कौन से महत्वपूर्ण कारक हैं, जिसमें हम बात करते हैं कच्चा माल पर। तो कच्चा माल के रूप में लौह अयस्क जो है वो बोकारो से लगभग 250 किलोमीटर की दूरी पर ओडिशा के जो लौह क्षेत्र हैं या हम कहें लौह अयस्क क्षेत्र हैं, वहाँ से प्राप्त किया जाता है। फिर लगभग पैंसठ किलोमीटर की दूरी पर स्थित जो झरिया और बोकारो कोयला क्षेत्र हैं, यहाँ से इसे कोयले की प्राप्ति हो जाती है। अब पास में ही जो दामोदर नदी पर, दामोदर घाटी पर हम कहें, यहाँ से दामोदर घाटी से इसे सस्ती जल विद्युत की आपूर्ति भी हो जाती है। चूना पत्थर की बात करें तो झारखंड के पलामू जिले से इसे चूना पत्थर मिल जाता है और साथ ही साथ अब भावनापुर और डाल, डाल्टनगंज से भी चूना पत्थर की आपूर्ति होती है। लगभग 300 किलोमीटर की दूरी पर कोलकाता बंदरगाह स्थित है और कोलकाता बंदरगाह के स्थित होने के कारण इसे बंदरगाह की जो सुविधा भी प्राप्त है। बंदरगाह से जो सस्ती जल परिवहन की सुविधा इस इस्पात संयंत्र को प्राप्त है। इन सभी के अतिरिक्त तो कुछ अन्य इस्पात केंद्र भी जो हैं भारत सरकार के सहयोग से स्थापित किए गए हैं, जिसमें एक और हम बात करते हैं विशाखापट्टनम इस्पात संयंत्र की। विशाखापट्टनम इस्पात संयंत्र जो है ये भारत के आ, हम कह सकते हैं कि जितने भी इस्पात संयंत्र हैं तो किसी भी बंदरगाह किसी बंदरगाह पर बनाया जाने वाला आ, पहला इस्पात संयंत्र है जिसे बंदरगाह की स्थिति प्राप्त है। अब हम इसमें देखते हैं कि आ, ये इस्पात संयंत्र जो है वो आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम बंदरगाह पर स्थित है। अब इसके स्थानीकरण के कारक के रूप में प्रमुख रूप से लौह अयस्क की बात करें तो इसे इस इस्पात संयंत्र को लौह अयस्क जो है वो हमारे छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले के बैलाडीला क्षेत्र से इस इस्पात संयंत्र को लौह अयस्क की प्राप्ति होती है। इसके साथ ही हम देखते हैं कि इस इस्पात संयंत्र का जो विकास है वो दो चरणों में पूरा किया गया है। दो चरणों में भी हम देखते हैं कि पहला चरण जो था इसका वो 1988 में पूरा कर लिया गया और दूसरा चरण जो है वो 1990 1990 में पूरा कर लिया गया। प्रत्येक में हम ये कहें कि प्रत्येक चरण में जो उत्पादन क्षमता का लक्ष्य निर्धारित किया गया था वो लगभग 15 लाख टन इस्पात उत्पादन का लक्ष्य रखा गया था। हमने बात की थी कि ये भारत के किसी बंदरगाह पर स्थित होने वाला पहला इस्पात संयंत्र है। तो बंदरगाह पर स्थित होने के कारण इस इस्पात संयंत्र को बंदरगाह से कोकर कोयला और अन्य सामग्री भी आयात करने की सुविधा प्राप्त हो जाती है। तो ये प्रमुख फैक्टर्स हैं जो विशाखापट्टनम इस्पात संयंत्र के विकास के लिए प्रमुख रूप से उत्तरदायी हैं। हमने बात की कि हमारे देश में प्रमुख रूप से कौन-कौन से इस्पात केंद्र जो हैं वो संचालित किए जा रहे हैं। अब हम देखते हैं कि इन पूरे इस्पात केंद्रों को आ, बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है जो इसके विकास में एक बाधा के रूप में कार्य करते हैं। तो कौन-कौन सी समस्याएँ जो हैं वो प्रमुख हैं इस्पात उद्योग के सामने? तो इसमें चार प्रमुख समस्याएँ हैं, जिसमें पूंजी की कमी, स्वदेशी तकनीक की कमी, तीसरा कोकर कोयले की कमी और चौथा परिवहन की कमी। इन चारों पॉइंट्स को हम एक-एक करके समझ लेते हैं। सबसे बड़ी समस्या जो है इस इस्पात केंद्र के सामने वो पूंजी की कमी है। बच्चों, हम सभी को पता है कि लोहा इस्पात उद्योग जो है वो एक आधारभूत उद्योग है और भारत में जितने भी अन्य विकास कार्यक्रम जो हैं वो संचालित किए जा रहे हैं, इन सभी विकास कार्यक्रमों की भांति ही इस उद्योग को भी अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है और इस आ, इन समस्याओं में प्रमुख रूप से पूंजी की कमी है। चूँकि हम सभी को पता है कि इस्पात उद्योग की स्थापना के लिए बहुत बड़ी मात्रा में धनराशि की आवश्यकता होती है और यही कारण है कि भारत में जो अधिकांश कारखाने हैं वो सरकार के द्वारा संचालित किए जा रहे हैं। दूसरी समस्या है स्वदेशी तकनीक की कमी। भारत के जितने भी लौह इस्पात केंद्र हैं उनमें स्वदेशी तकनीक की कमी जो है वो एक प्रमुख बाधा के रूप में रही है, क्योंकि हमारे देश में देश में ही निर्मित या हम कहें कि स्वदेशी तकनीक की बहुत बड़ी कमी जो है वो महसूस की जाती है और हमारे जितने भी इस्पात केंद्र जो हैं संचालित किए जा रहे हैं और उसमें भी हमने अभी देखा कि प्रमुख रूप से जो राउरकेला है, दुर्गापुर और भिलाई इस्पात संयंत्र, इसके अतिरिक्त बोकारो भी, ये सभी इस्पात केंद्र जो हैं वो विदेशी तकनीक और आर्थिक सहायता के साथ जो है वो संचालित किए जाते हैं। तो बच्चों, जब हम अपने देश में संचालित उद्योग को दूसरे देश की तकनीक की सहायता से चलाएँगे तो उस तकनीक को अपने देश में मंगाने के लिए हमें खर्च तो वहन करना ही पड़ेगा और उसकी लागत भी अधिक आएगी। तो यही कारण है कि जब हम विदेशी तकनीक को आयात करके अपने उद्योग को उनके द्वारा संचालित कर रहे हैं तो ये हम पर भारी पड़ रही है। तो इससे बेहतर ये होगा कि हम अपने देश में ही ऐसी उच्च तकनीक को अपनाएँ या उसे और ज़्यादा से ज़्यादा प्रोत्साहन दें और बढ़ावा दें, जिससे हमें विदेशों या अन्य देशों से इस तकनीक को आयात ना करना पड़े। और जब हम विदेशी तकनीक को आयात नहीं करेंगे, अपने ही देश में इस तकनीक को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाएँगे और अनेक जो उच्च तकनीक का प्रयोग करना सीख लेंगे तो ये जो हम आयात कर रहे हैं उसकी लागत जो है वो कम हो जाएगी। और अभी वर्तमान समय में हम देख रहे हैं इन तकनीकों को आयात करने से ही इन लौह इस्पात केंद्रों की जो लागत है वो ऑटोमेटिक बढ़ जाती है। और इसके पहले भी हमने बात की कि इस इस्पात केंद्रों की या लौह इस्पात उद्योग की भारत में प्रमुख समस्या जो है वो पूंजी की कमी है। और जब हम इन तकनीक को आयात कर रहे हैं तो ये पूंजी की कमी जो है वो ये समस्या और भी अधिक बढ़ जाती है। तीसरा हम देखते हैं कोकर कोयले की कमी। बच्चों, हमारे देश में लोहा लोहा जो है या हम कहें लौह अयस्क, ये तो पर्याप्त मात्रा में आ, हमें मिल जाता है, इसके पर्याप्त भंडार हमें आ, हमारे देश में मिलते हैं। लेकिन इस उद्योग में जो संचालित किए जाने वाला कोकर कोयला है, इसकी कमी हमें देखने को मिलती है। तो लौह इस्पात उद्योग में जो कोकर कोयला प्रयोग किया जाता है, ये हमारे देश में इसकी बहुत कमी है और इसे हम अन्य देशों से मंगाते हैं। तो जब अन्य देशों से आयात कर रहे हैं तो जिस प्रकार विदेशी तकनीक को आयात करने पे हमें अधिक लागत आ रही है, उसी प्रकार जब हम कोकर कोयले को भी दूसरे देशों से आयात करते हैं तो हमें इसमें अधिक खर्च जो है, खर्च का भार जो है वो बढ़ जाता है। तो और हम ये देख रहे हैं कि लगातार हमारे देश में नए-नए इस्पात केंद्र या लौह इस्पात कारखाने जो हैं वो खोले जा रहे हैं या इनके खोलने की और योजनाएँ जो हैं वो बनाई जा रही हैं। तो जब और अधिक मात्रा में ये इस्पात केंद्र खुल जाएँगे तो और कोकर कोयले की जो कमी है वो और भी अधिक बढ़ जाएगी। इन सब के अतिरिक्त हम देखते हैं परिवहन की कमी।
इस उद्योग में जो प्रयोग होने वाला कच्चा माल है वो लौह अयस्क है और हमने बात भी की थी कि लौह इस्पात उद्योग जो है वो एक भारहास उद्योग होता है। मतलब जब इसमें जो कच्चा माल प्रयोग किया जाता है इसका वजन अधिक होता है और जब इससे हम माल तैयार करते हैं तो तैयार माल का वजन कम होता है। तो नेचुरली है कि जब हम कच्चा माल दूसरी जगह से मंगा रहे हैं तो उसमें हमको अधिक लागत वहन करना पड़ रहा है। तो अधिक लागत आती है और साथ ही हम देखते हैं कि हमारे देश में जितने भी इस्पात केंद्र हैं उन्हें जो कच्चा माल है वो इन कच्चे इन कच्चे माल को रेल परिवहन की सहायता से मंगाते हैं, रेलों के द्वारा मंगाया जाता है। तो जब ये रेल से मंगाते हैं तो रेल परिवहन में ये अपेक्षाकृत जो है वो थोड़ा महँगा होता है या हम कहें कि इसका खर्च जो है वो अधिक आता है। और साथ ही साथ हम अपने देश में देखते हैं कि इंजन और रेल के डिब्बे की भी बहुत बड़ी समस्या हमारे देश में है। अब हम ये देखते हैं कि रेल परिवहन की अपेक्षाकृत जल परिवहन जो है वो सस्ता पड़ता है, लेकिन हमारे देश में जल परिवहन की उतनी पर्याप्त सुविधा नहीं है। आंतरिक जल परिवहन भी बहुत अधिक विकसित अवस्था में नहीं है और जितने भी जो इस्पात केंद्र हैं उसमें भी हमने देखा था कि जो एक विशाखापट्टनम इस्पात इस्पात संयंत्र है वही देश का एक मात्र इकलौता इस्पात संयंत्र, ऐसा इस्पात संयंत्र है जिसे बंदरगाह की स्थिति प्राप्त है। तो इस कारण से सस्ते जल परिवहन की सुविधा भी हमें बहुत अच्छी तरह से इन इस्पात केंद्रों को नहीं मिल पाती है। तो ये प्रमुख समस्याएँ हैं हमारे देश के जो लौह इस्पात उद्योग हैं उसके संदर्भ में। तो इन जितनी ये जो चारों समस्याओं की हमने बात की, इसका बहुत हद तक निराकरण करके हम अपने देश में लौह इस्पात उद्योग या हम कहें इस आधारभूत उद्योग का जो विकास है उसकी, इस विकास की गति को अभी वर्तमान से और अधिक ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। तो बस बस ज़रूरत इस बात की है कि इन जो ये जो समस्याएँ हैं, चाहे हम पूंजी की कमी की बात करें या स्वदेशी की या स्वदेशी तकनीक के विषय पर बात करें, तो इन सभी को हम इसमें सुधार लाकर इस उद्योग को और अधिक बढ़ावा दिया जा सकता है, प्रोत्साहन दिया जा सकता है।